कई बार हमें ये लगता है स्टॉक मार्केट में इतने सारे पैसे हैं, ये पैसे आते कहाँ से है। यहाँ किसी के मन में ये सवाल आता होगा कि स्टॉक मार्केट में जब हमें लॉस होता है तो वो पैसा कहाँ जाता है, और जब हमें स्टॉक मार्केट में प्रॉफिट होता है तो वो पैसा कहाँ से आता है। स्टॉक मार्केट में ये शेयर क्या है, investment kya hai, trading kya hai, option trading kya hai, ये सारे क्वेश्चन हमारे दिमाग में आते रहते हैं। हेलो दोस्तों, मैं हूं गोविंद और आप देख रहे हो Brain Assets. इन सारे सवालों के जवाब जानने के लिए इस वीडियो को पूरा देखते रहिए। जब हम चेस खेलते हैं तो इनमें एक प्लेयर जीतेगा तो एक प्लेयर ऑटोमेटिकली हारेगा। जैसे मैच चल रहा है इंडिया पाकिस्तान, तो इंडिया जीत गया, इसका मतलब ये है कि पाकिस्तान हार गया। तो इसे कहते हैं जीरो सम गेम, एक का प्रॉफिट तो दूसरे का लॉस। तो गाइज, कई बार हमारे मन में भी ये सवाल आता है, क्या stock market zero sum game है, यानी हमें स्टॉक मार्केट में प्रॉफिट हुआ है इसका मतलब ये है कि किसी का लॉस हुआ है, और इसी का उल्टा हमें अगर लॉस हुआ है तो क्या किसी को प्रॉफिट हुआ है? नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं। स्टॉक मार्केट एक जीरो सम गेम नहीं है। मगर हाँ, अगर आप ऑप्शन ट्रेडिंग करते हो तो वो जीरो सम गेम है। तो stock market zero sum game नहीं है तो किसी को प्रॉफिट होता है तो वो पैसा कहाँ से आता है? तो इससे पहले आपको कुछ आसान सी बात समझनी होगी। Wealth is created, it is not zero sum game, यानी संपत्ति का सर्जन होता है, ये कोई जीरो सम गेम वाला खेल नहीं। वेल्थ क्रिएट होती है, वो कोई जीरो सम गेम नहीं है। अगर कोई कंपनी बिजनेस शुरू करती है या आप कोई बिजनेस शुरू करते हैं, किसी प्रोडक्ट को बेचने लगते हो, तो जो प्रॉफिट होता है उससे वेल्थ क्रिएट होती है। तो जो आपके बिजनेस से आपको प्रॉफिट मिला तो इसका मतलब ये नहीं कि किसी का लॉस हो रहा है। तो इसी तरह किसी कंपनी की शेयर की प्राइस बढ़ रही है तो इसका मतलब ये है कि कंपनी की इकोनॉमिक वैल्यू बढ़ रही है। तो कंपनी की शेयर की प्राइस उसके प्रॉफिट और उसके लॉस की वजह से कम ज़्यादा होती रहती है। तो इसी तरह किसी कंपनी के शेयर अगर आप लेते हो तो वो आपके अकाउंट में पड़े रहते हैं और आप उसको बेचते नहीं हो तो उसकी वैल्यू कम ज़्यादा होती रहती है, पर शेयर आपके अकाउंट में पड़े रहते हैं। पर option trading zero sum game है। ऑप्शन ट्रेडिंग में ऐसा नहीं है। ऑप्शन ट्रेडिंग में अगर आप कोई लोट लेते हो तो या तो वो एक्सपायरी तक जीरो जीरो हो जाता है या तो जितनी बढ़त है वो आपको मिल जाती है। तो स्टॉक में इन्वेस्ट करना और ऑप्शन ट्रेडिंग करना दोनों चीजें भिन्न भिन्न है। तो चलो एग्जाम्पल की मदद से समझते हैं। यहाँ पे आप रिलायंस की पिछले 15-20 साल की शेयर प्राइस देख सकते हो। आप यहाँ पे देख सकते हो 2002 में रिलायंस शेयर की प्राइस अट्ठावन रुपये पे थी, जो बढ़ के 2024 में 3020 हो गई है। तो यहाँ पे आप चार्ट देख सकते हो, रिलायंस के शेयर की प्राइस टाइम के साथ बढ़ती ही जा रही है और आज तक बढ़ती ही रही है। यानी रिलायंस में जिसने 10-15 साल पहले इन्वेस्ट किया था और वो टिके रहे हैं तो उसको यहाँ पे प्रॉफिट हुआ है। और इसका ये मतलब नहीं कि किसी का लॉस हुआ है, क्योंकि रिलायंस की बिजनेस परफॉर्मेंस बहुत अच्छी रही है और पिछले 15-20 सालों में रिलायंस ने बहुत ही अच्छा परफॉर्म किया है। उसका बिजनेस लगातार बढ़ रहा है और वो अच्छा प्रॉफिट कर रहे हैं, तो लगातार रिलायंस वेल्थ क्रिएट कर रही है। यहाँ पे हम दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं जो मुकेश अंबानी के भाई अनिल अंबानी की कंपनी है रिलायंस पावर।
रिलायंस पावर कंपनी की शेयर प्राइस पिछले पंद्रह सालों से लगातार गिर रही है। 2008 में कंपनी की शेयर की प्राइस तीन सौ छप्पन थी, जो कि अभी फिलहाल उनतीस रुपये पे आ चुकी है। तो जैसे कि हमें पता है, कंपनी की शेयर प्राइस लॉन्ग टाइम में उसकी परफॉर्मेंस को फॉलो करती है। तो यहाँ पे रिलायंस पावर की परफॉर्मेंस अच्छी नहीं रही, उसकी वजह से यहाँ पे शेयर की प्राइस कम होती रही है। तो यहाँ पे हमको ये जानने को मिला, मुकेश अंबानी की जो रिलायंस इंडस्ट्री कंपनी है उसने लगातार 10-15 साल में अच्छा प्रॉफिट गेन किया है और इसी की वजह से उसकी शेयर प्राइस लगातार बढ़ती रही है। वहीं उसके भाई अनिल अंबानी, जिसकी कंपनी रिलायंस पावर है, वो लगातार लॉस कर रही है और 10-15 सालों में उसने लॉस ही किया है, इसकी वजह से उसकी शेयर प्राइस लगातार 10-15 सालों से गिरती जा रही है। तो जो भी बिजनेस है वो अपनी वेल्थ क्रिएट करते हैं, वो जो भी अपनी प्रोडक्ट या तो सर्विस बेचते हैं और उससे प्रॉफिट कमाते हैं। और जब कंपनी लगातार प्रॉफिट करती है तो उसकी वैल्यू भी बढ़ती है और वही उसका शेयर प्राइस बढ़ते रहता है। तो जब भी हम स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करते हैं तो वो जीरो सम गेम नहीं है। पर हाँ, अगर आपने किसी प्रॉफिटेबल कंपनी को सिलेक्ट किया है जो लगातार प्रॉफिट कर रही है और अच्छा परफॉर्मेंस कर रही है, तो भी आपको आगे चल के भविष्य में उससे अच्छे रिटर्न मिल सकते हैं। और वहीं आप कोई ऐसी कंपनी सिलेक्ट कर लेते हो जिसका परफॉर्मेंस अच्छा नहीं हो, साल दर साल उसका लॉस ही होता रहा है, तो ऐसी कंपनी के शेयर में लगातार आपको गिरावट देखने को मिल सकती है और आपको लंबे टाइम में यहाँ पे नुकसान हो सकता है। तो आशा करता हूँ आपका मेन डाउट क्लियर हो गया होगा। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी और आपको पसंद आई है तो अपने दोस्तों में शेयर ज़रूर करना और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना और साथ ही में बेल आइकन को क्लिक कर दीजिए, जिससे आने वाले नए वीडियो आपको तुरंत मिलते रहे।